ये बनाया हमने व, वा से वक्त। अब बच्चों हम लोग पुनः अपनी किताब की तरफ चलते हैं और एक बार फिर से शुरू से अपनी खाली जगह को दोहराते हैं, क्योंकि अब जो आने, आगे आने वाले अक्षर हैं वो थोड़े से कठिन हैं, तो हम दोहराएंगे। छोटा बड़ा छोटी बड़ी छोटा उ बड़ा उ री, ए ऐ ओ औ अंक अ, क ख ग घ अंगा, च छ ज झ ञ, ट ठ ड ढ ण, त थ द ध न, प फ ब भ म, या रा ला वा। ठीक है बच्चों, वा वा तक हमने पूरा किया। हम आगे बनाएंगे शा से सलजम। शा से सलजम, सा से षटकोण बना हुआ है और सा से सपेरा। ठीक है, तो शा से सलजम बनाना और सा से सपेरा। तो चलिए शा से सलजम अपने बोर्ड पे चलते हैं और बनाने के लिए शा से शलजम पहले एक गोला बनाएंगे, गोले को घुमा के इधर लेकर आएंगे, अर्धगोला, और गलत हो गया बच्चों, गोला बनाएंगे, गोले को घुमा के इधर लेकर आएंगे और यहाँ से ऐसे मोड़ देंगे। ठीक है, फिर एक सीधी रेखा छत वाली लकीर, शा से सलजम। ठीक है बच्चों, शा से सलजम के बाद हम क्या बनाएंगे? शा से षटकोण बना हुआ है आपकी बुक में, हम बनाएंगे सा से सपेरा। अर्धगोला, अर्धगोले को घुमा के पीछे क्यों लेकर आएंगे, बीच में एक लेटी हुई रेखा, फिर एक सीधी रेखा, छत वाली लकीर, छत वाली लकीर को दोबारा बनाएंगे, छत वाली लकीर, सा से सपेरा। आ गया बच्चों, चलते हैं अपनी किताब की तरफ, दोहराते हैं शा से सलजम, सा से षटकोण, सा से सपेरा। फिर से देखिए, शा से सलजम, सा से षटकोण, सा से सपेरा। अब हम बनाएंगे ह, हा से हल। चलते हैं बच्चों हा से हल बनाने के लिए कैसे बनाएंगे? पहले एक छोटी रेखा खींचेंगे, टेढ़ी हो गई है बच्चों, फिर सीधी सीधी अर्धगोला, अर्धगोले को थोड़ा सा आगे लेकर आएंगे, फिर पेंसिल को पीछे ले जाते हुए घुमा के आगे लाएंगे। ये बन गया हा से हल, छत वाली लकीर। पुनः अभ्यास करेंगे, छोटा सा गोला, छोटी सी लाइन, अर्धगोला, अर्धगोले को थोड़ा सा आगे बनाएंगे, पेंसिल नहीं हटानी है, वहीं से पीछे ले जाते हुए आगे करेंगे। छत वाली लकीर, हा से हल। ठीक है बच्चों, अब पुनः हम अपनी बुक की तरफ जाएंगे, यानी किताब की तरफ जाएंगे। शा से सलजम, सा से षटकोण, सा से सपेरा, हा। दोहराते हैं, श स श स स ह। अब यहाँ पर आएगा छ, छा से क्षत्रिय, त्र और फिर यहाँ पर आएगा ज्ञा। ठीक है, तो हमें छा से क्षत्रिय और ज्ञा से ज्ञानी बनाना है। तो सबसे पहले छा से क्षत्रिय बनाएंगे, जो कि थोड़ा सा कठिन है बच्चों। सीधी रेखा बीच से लाइन खींचते हुए लेकर आएंगे, उसको घुमाएंगे, फिर उसको घुमा के इस तरफ लेकर आके दूसरी तरफ से मोड़ देंगे। पुनः देखिए, लाइन को ऐसे लेकर आएंगे, घुमाकर यहाँ से मोड़ देंगे। ठीक है, ऊपर छत वाली लकीर। ये क्या बनाया बच्चों हमने? छा से क्षत्रिय। पुनः अभ्यास कर लें। सीधी रेखा घुमा के ऊपर की ओर ले जाते हुए फिर नीचे की ओर लाते हुए छत वाली लकीर, छा से क्षत्रिय। त्रा से त्रिशूल आपकी बुक में बना हुआ है, किताब में बना है। अब हम बनाएंगे ज्ञा से ज्ञानी। ठीक है बच्चों, सीधी रेखा, लाइन खींचेंगे, जा की तरह पीछे लेकर आएंगे और घुमाते हुए उसको इस तरफ लेकर आएंगे। पुनः अभ्यास करेंगे बच्चों। सीधी रेखा, लेटी हुई रेखा, पेंसिल को पीछे ले जाते हुए घुमाकर लेकर आएंगे और इस तरह से घुमा देंगे। छत वाली लकीर, ज्ञा से ज्ञानी। पूरा हुआ बच्चों, छोटा आ से ज्ञा तक हमारा ये पाठ्यक्रम। अब पहले हम एक बार दोहरा लेते हैं, फिर आगे के जो बचे हुए अक्षर हैं उन्हें बनाएंगे। छोटा बड़ा छोटी बड़ी, छोटा उ बड़ा उ री, ए ऐ ओ औ अंग अह, क ख ग घ ड़। दोबारा दोहराएंगे बच्चों। छोटा छोटा बड़ा छोटी बड़ी, छोटा उ बड़ा उ री, ए, ऐ, ओ, औ, अंग, अः, क, ख, ग, घ, अंग, च, छ, ज, झ, ञ, ट, ठ, ड, ढ, ण, त, थ, द, ध, न, प, फ, ब, भ, म, य, र, ल, व, श, स, स, ह, छ, त्र, ज्ञ। ये खत्म हो गया बच्चों। अब इसके आगे का अक्षर क्या था आपको याद है? उसको हम क्या बोलेंगे? श्रा से श्रमिक। ठीक है, तो हम श्रा से श्रमिक थोड़ा कठिन है, उसको ध्यान देते हुए बनाएंगे। चलते हैं अपने बोर्ड की तरफ। ठीक है बच्चों, श्रा से श्रमिक, सीधी रेखा घुमाकर छत वाली लकीर के बराबर तक लेकर जाएंगे और दूसरी लाइन यहाँ से ऐसे खींचेंगे, छत वाली लकीर। श्रा से श्रमिक, क्या बनाया बच्चों ये हमने? श्रा से श्रमिक। एक बार और अभ्यास कर लें। चलिए, सीधी रेखा, सीधी रेखा घुमाकर ऊपर तक, रॉन्ग हो गया, सीधी रेखा घुमाकर ऊपर तक ले जाते हुए सीधी रेखा ऊपर तक बराबर में घुमाएंगे और इसके बीच से एक लाइन करेंगे छत वाली लकीर। श्रा से श्रमिक। ठीक है बच्चों, श्रा से श्रमिक के बाद फिर से हम अपने बोर्ड की तरफ यानी कि अपनी किताब की तरफ चलेंगे। तो हम यहाँ पर आ गए श्रा से श्रमिक। अब ये दो जो अक्षर थे हमारे, हमें इन्हें बनाना है। यहाँ पर क्या आता है बच्चों? ये अतिरिक्त अक्षर हैं जिन्हें हम बनाते हैं। ये क्या है? तो यहाँ पर क्या आएगा? श्रा से श्रमिक के बाद क्या आता था? क्या आएगा बच्चों? बच्चों ड़ा, ड़ा, ढ़ा। आइए एक बार अपने बोर्ड पर अभ्यास कर लेते हैं। किस प्रकार से बनाएंगे? छोटी सी रेखा, अर्धगोला, अर्धगोले को घुमाते हुए पीछे लेकर आएंगे और बिंदी को इस बार नीचे लगाएंगे, ऊपर छत वाली लकीर। ये क्या है? ड़ा, ड़ा। अगर इस बिंदी को हम यहाँ ना लगाकर यहाँ लगाएं अगर, तो हम इसको क्या बोलेंगे? ड। ठीक है, और अगर हम इस बिंदी को यहाँ पर लगाएंगे तो क्या हो जाएगा? ड़ा, ऊपर छत वाली लकीर। अब हम चलते हैं अपनी किताब की तरफ। किताब में हम देखेंगे कि यहाँ पे क्या बनेगा? ड़ा और ये ढ़ा। एक बार अभ्यास कर लेते हैं। छोटा, बड़ा, छोटी, बड़ी, छोटाऊ, बड़ाऊ, री। ए, ऐ, ओ, औ, अंग, आह। क, ख, ग, घ, अंग। च, छ, ज, झ, ञ। ट, ठ, ड, ढ, ण। त, थ, द, ध, न। प, फ, ब, भ, म। य, र, ल, व। श, स, स, ह। छ, त्र, ज्ञ, श्रमिक और ड़ा और ढ़। इसी प्रकार से बच्चों हमारी ये वर्णमाला पूरी समाप्त हुई। अपने गृह कार्य में बच्चों आप छोटा से ज्ञा सर्वप्रथम लिखेंगे और उसके पश्चात खाली स्थान भरकर वर्णमाला को पूरा करेंगे। ठीक है बच्चों, तो बहुत सुंदर लेखनी के साथ अपना गृह कार्य करेंगे। फिर मिलेंगे अगली कक्षा में।